वह गुरू वह गुरू वह गुरू वह गुरू एककों कार्शत नाम करता पुर्ख निर्पाउ नर्वेर्यकाल मूरत अयोनी सैपं गुर्पुर्शा साथ संग जीयो एस संसार असी देख रहे हैं तो हानू जा पता है कि एस संसार दा करनवाला कौन है एस संसार नू पैदा करनवाला कौन है ओ परम्पिता परमात्मा जिसनू असी वह गुरू कहने है जिसनू असी अला कहने है जिसनू असी राम कहने है जिसनू होर नावा नाल भी जान देया, ओ एस संसार दा करता है और जिनने भी एस संसार दे विच जीव पैदा कीते है ओ उस पर्म पिता पर्मातमा दी किरत है और उस पर्म पिता पर्मातमा दी संतान भी है ओ इस पुत्रा दा मालक भी है, पालक भी है ते एस सारी किरित नूँ चलाये मान करन वास्ते उस ने एक अपने वदान बनाए होए है सब तो पहला एस जीव दी पैदैश जो है ओ कीती है और उस दे नाल ही उस दी मृतु दा भी इंतिजाम कीता होया और मृतु दा इंतिजाम जीड़ा है ना ओ महा काल नूँ बक्ष है काल नूँ बक्ष है काल पाव मृतु और एस दा जुम्मा जीड़ा है ना इतिन हस्तियां जीड़ियां ब्रह्मना पैदैश दा करता है विशन इस सारे संसार दे जीवां दा पालक है और महेश जिड़ा है ए सारे संसार दे जीवांदार संहार करके उनानू मृत्तू बक्षदा है और इस तो इलावा जैसी कहिए ओ परमपिता परमात्मा तो इलावा कोई होर नहीं है कि कोई ऐसा कर्म कर सके इक को इक परमपिता परमात्मा ही है ओबड़ा द्यालू है ओबड़ा किरपालू है ओसनू असी अकाल कहने है असी अबनासी कहने है असी ओसनू निर्पाओ कहने है असी ओसनू अजूनी भी कहने है असी ओसनू अकाल भी कहने है ओकाल तो रहता है कदे जमदा मर्दा नहीं है और एस तरह देनाल ओ परम्पिता परमात्मा सारी स्रिष्टी देविच अपना तर्म अपना सिदांत इस संसार नुचलाउं दा जो सिदांत है मर्यादा है उसनों कैम कीता होया उसने उसने एक तर्म बनाया ये मर्यादा जिसनों सी कहने है उसनों सी तर्म भी कहने है ऐसा पक्कातर मैं बनाया कि मर्यादा कदे विजेड़ी है और तस तो मस नी हो सकथी और पेद कदे बदले नी जा सकथा और कर्म जड़ा है मर्यादा ता ओ कदे बदले नी सास जा सकथा और वो सारे जी जनतां दे उत्ते लागो हुंदा है ते इन दे जनतां दे कर्मा दा लेखा जेड़ा है वो भी हुंदा है और जैसे कर्म कोई कर्म रूख कर दी है वैसे ही कर्म जेड़ी है वो उसनों पोगतने पहिंदे है वो ना दा फाल ही वो उसनों चुगना पहिंदा है तो साथ संग जी इस कर्म नूं कर्ण वास्ते उस पर्म पिता पर्मात्मा ने तर्म नूं चलौन वास्ते इस लेके नूं रखन वास्ते लेके नूं कर्ण वास्ते एक तर्म राज नूं अपनी वक्षिश दिती हो या अपना प्रताप उस तर्म राज नूं दिता हुए पुसास संग जी ऐसा होकम है उसदा के ओ होकम जड़ा है होकम मर जाई चलना ना नेक लिखिय कार होकम ना कह आजाई होकम हो ना जा जाई होकम होवण ची होकम लिवड़ ey सकते हुकम परमपिता परमातमा दे होकम नाल हम्तो होकम नाल भी साडे कर्म दे लेक overd ai ai बिन बोलया ही ऐसी कलम दवारा जेडी के कदे रुक दी नहीं है अपने आप बिन बोलया ही चल दी रहें दिया और कर्म दा लिखा लिखिया जनता है तो साथ संकजी ऐस तरह दे नाल फिर ए संसार देविच ओ परमपिता परमात्मन ने मतलब ऐस संसार नो चलाउन वास्ते एक आ माई जोगत वे आई तेने छेले परवाण एक संसारी एक पंडारी एक लाए दीवाण जिवतेस पावैर तिवे चलावै जिव होवै फरमान और है उना नदर नाव है बहुता ये विडान तो साथ संग जी इस तरह दे नाल ए परमपिता परमात्मा ने माया बना के फिर माया नूं आग्या दिती के संसार पैदा करना और माया ने एक तिन चेले अपने तिन पोतर जड़े बिना परसूतों ब्रह्मा विशन महेश पैदा की दा संहार करना तो साथ संग जी इस तरह दे नाल फिर ए जीवान दा जड़ा है पैदैश होंदी है फिर पालना भी होंदी है और फिर अंत दे विच एस दा अंत काल भी हो जन्दा है तो साथ संग जी इस तरह नाल इस परमपिता परमात्मा ने अपना एक विदान चला रख जिस दे नाड सारी सुरिष्टी दा चलन जिडा है उचलाय मान है और उचलन जिडा ओविदान जिडादच जिडाई है इन पकि है और कि अधे बदले निजा सकते तुक्राइव सत्भुिविद बख्षिवेज कर दे पकि नाड देख उग je qaladha परमातमा नाम सिमरन करेंगा न, ते फिर तेशनों स्वर्ग सुख के दों, जदों परम्पिता परमातमा नाम सिमरन करदा होया सेवा और पौन दाण जिनों आसी कहने आए जिनों हिंदू तर्म दे वीच पौन दाण क्या ज logo पौन Raadadadad ar इसेवा दा फाल चंगे कर्मा दा फाल जेड़ा है वो तैनू सोख मिलेगा जिसनू असी सुर्ग कहने है और सुर्ग देविच तेरे जिन्ना मतलब प्रमात्मा ने तैनू बक्षिश कीती है वो न चर रहे के तू सोख दी प्रापती करेंगा उस तो बाद फिर तू अपने अ तावक जेहा भी जय सोल उना है कर्मा संदड़ा खेद इस तरह दा विदान भी लागू हुंदा और तैनू नर्क दी प्रापती हुंदिया जिते तैनू तसिहे मिल देया जमा दी मार मिल दीया और बड़ा दुख चोना पहन दा है और सुखां दे देवते जड़े है नो ही सुर्ग दी प्रापती हुंदिया तो साथ संग जी एस तना दे नाल उस परमपिता परमात्मा दा जेड़ा राज जेड़ा है न ओ अटल अवनार्शी ओधी मर्जी दे मताबक चल दा है जे ओ चावे ते एस नू भिनास करना चावे ते एक पल दे वेचे जेड़ा सा इन दी शक्ति है वो सर्व शक्तिमान है वो कर्मवान है वो करन कारण समरत्थ है वो सदा सदा ही अटल है सदा रेंड़ा है सदा शिव है सदा हमेशा उस दी पूजा हुंदिया सारा संसार वो सदा सेवक है सारा संसार उस दी सेवा करता है सारा संसार उस दी पूजा करता है तो सासंग जी इस तरह देनाल उस दा राज जड़ा अटल है जे उचावे ते पल दे विच एक मनोख जीव नू भी मार के ते जे उचावे ते जिवा सकदा है ते जे उचावे ते जी मरे होए जीव नू जवा सकदा है और जीवे होए मनोख नू एक पल दे विच ओ मार भी स सकता है उस दे कर्मा दे मताबक वैसे परमात्म किसे नाल दोश नी रखता और निर्वैर है किसे नाल वैर नीकर्द अ वैसे नर्मात्मा सिदान्थ है कि जैसे जीवा दे कर्म pon kilo सब्रोस नूँ जोगत के रांगत्यिन के नाम नेक नंत कर्मी कर्मी होए विचार सच्चा आप सच्चा दर्बार ओर परम्पिता परमात्मा दा दरबार सच्चा है और उस ने ए संसार दे विचे राती रुती पैदा करके थित्ती वारां पैदा करके उस परम्पिता परमात्मा दे तर्मनू कैम करन दा जिमें चंद सूरज राता रुती थित्ती वार पवन पाणी अगनी पताले पवन पाणी स इसारी जड़े ऐ आए उस पर्मातमा दे होकम दे बिच्श चलरहें है न इसे तरहां ही सारा संसार जड़े जीव जनापक्ष सब पön शूरे बिच्च सारी दी सारी बनस्पत उस पर्मिता पर्मातमा दे घक्रम दे करता है उन अनुमान बख्षता है इस तरह दे नाल पाई इस पवन जड़ा है जो उरु साब ने सानों एक गल हो दसी होई है कि पवन ही जड़ी है उसाड़े साहां दे पुंची है इस सास सिम्रो गोबिंद जिदो असी इस तरह दे नाल परमातमा दा नाम से मिन कर दे ना तो मने अंतर की उत्रे चिंद इस तरह नाल साड़े मंदी चिंता जड़ी है मंदी कश्ट जड़ी है ओ दूर हो जड़ी है कलेस जड़ी है ओ दूर हो जड़ी है रोग संताप जड़ी विच फिर ए जीवत हो के पहला जिनने वी जीव है जिनना चेर प्रमातमा दी शर्ण हों दे प्रमातमा दी नाम दे विच रंगे नी जांदे प्रमातमा दी नाम दे विच मस्त हो के प्रमातमा नू ही समर्पत नी हों दे ओना चेर जड़े है इस सारे दे सारे जीव जड़े ह पर जिदो ये परमात्मा दे शर्न होके परमात्मा दे चर्ना दे विच नाम सिम्रन कर दे ओदो ये जीवत हो जन्दी है ते ये जयोंदी होई जागती रूँ जेडी है फिर परमात्मा दे चर्ना दे विच हाजर होके परमात्मा दे नाम सिम्रन कर दे होई परमात्मा दर्श प्रमात्मा जैसा भी होकम हो सुनू करते हैं गुरु साव ने बक्षिश कीती है सच खंड वसैन रेंकार करकर वेखाय नदरने हाल तिथे खंड मंदलवर पंड जे को कथ है ता अंतनांत तिथे लो लो आकार एर उहां हो थे लो लो आकार दे विच ब्राजमान हों दियां और प्रमात्मा दे दर्शन करते हैं तिथे लो लो आकार जिव जिव होकम तिवे तिवकार जिवे इनानु प्रमात्मा दा होकम हों दा ओमे कर्म करते हैं जिव जिव होकम तिवे तिवकार वेखाय विक्स है कर विचार प्रमात्मा इनानु वेख के बड़ा खोश होंता है ना प्रिप्ट नानक करना और यह दस रहे हैं तो नूँ पर एक कथन करना जीड़ा हर बंदे वास्ते बहुत ऑखा है क्योंकि जिसने परम्पिता प्रमात्माद यह द्वारा देख लिया है ओ तब यह प्यां कर सकता है पर जिसने हाले तिक रूप्रता प्रमात्माद दर्शन न नहीं होया ओस वास्ते ए बहुत सार सच खंड दा बेरवाद देना जिड़ा बहुत आउखा है तो साथ संग जी एनिया वचारा करता है दास शमा दा जाचका है वह गुरु जी का खाल सा वह गुरु जी की फती